हम बात करें amar sagar की तो वहाँ कैसी हवा है,
amar sagar
क्या हवा चल रही है,
वह तो मैं
हवा का रुख किधर जा रहा है? BJP है, कांग्रेस है, निर्दलीय है, कहाँ जा रहा है?
<laughs> को कोई हमें दे कोई आवे को देना पड़े वोट।
देखिए सबसे
चुनाव तो सर देखो रविंद्र सिंह की है, युवा संगठन है हम, और रविंद्र सिंह को वोट देंगे, जरूर देंगे।
तो उन
और तो हम BJP को सिर्फ नरेंद्र मोदी को देंगे। हमें आशा है कि नरेंद्र मोदी हो सकता है और टाइम में पानी की तो व्यवस्था कर देगा।
पर एक नन्हा फैन मिला है मुझे। हाँ, क्या नाम है तुम्हारा?
आशीष।
आशीष जी, उधर देखिए, उधर सामने। हाँ आशीष जी, क्या कहना चाह रहे हो बताओ?
मैं रविंद्र के बारे में कुछ बोलना चाहता हूँ।
हाँ बोलो।
रविंद्र को वोट देकर जिताए और है ना मीठा पानी लाए यहाँ पर।
देखिए एक नन्हा रिक्वेस्ट कर रहा है, एक बालक है और आ, कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
शेख।
देखो सिक्स क्लास में पढ़ता है और ये रविंद्र जो ravindr singh bhati हैं उनका फ़ैन है। और देखो नेताओं से उम्मीद नहीं है, बड़े बड़े नेता यहाँ हो चुके हैं, लेकिन एक रविंद्र युवा जो चुनाव लड़ने आए यहाँ पर और एक नन्हा बच्चा उनका फ़ैन है और ये कह रहा है रविंद्र हमको पानी इस गांव में दे सकता है और कह रहा है कि उन रविंद्र को वोट दे करके जिताना है, ऐसा इस बच्चे का कहना है। भावना इस बच्चे की बड़ी प्यारी लगी मुझे। तो सच में दोस्तों बच्चों का दिल बड़ा साफ़ होता है। इस बार चुनाव का क्या लग रहा है आपको, मन में क्या हो रहा है?
ठीक है, चल रहा है। देखो कोई BJP का है, कोई कांग्रेस का है, ऐसे हवा चलती है, वैसे ही चलती रही
तो आपके गांव की बड़े बाग की हवा क्या कह रही है?
हवा। कोई वैसे ही है, कोई बोल रहा है कि कांग्रेस को देना है, कोई कह रहा है BJP को देना है। अब ये फिक्स है नहीं।
आपके मन में क्या है?
वैसे ही हमारा, हम तो जिसी को हमें हमारे जैसे उसको वोट देंगे, जो विकास करेगा उसको वोट देंगे।
आपको क्या लग रहा है कौन विकास कर सकता है?
अब विकास का तो क्या मालूम, पहले तो कोई मालूम पड़ता नहीं है, कोई भी बोलता है कि मैं कर दूंगा मैं कर दूंगा, लेकिन विकास होता है नहीं।
लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस का महाकवरेज, हर शहर, गांव और ढाणियों का चुनावी रंग श्यामवीर सिंह के संग। आपके शहर jaisalmer का लोकप्रिय यूट्यूब चैनल jaisalmer की galiyan. आज चलते हैं jaisalmer के amar sagar गांव।
तो दोस्तों आज हम amar sagar जा रहे हैं और jaisalmer में चुनाव का माहौल शुरू हो चुका है। तो amar sagar के लिए jaisalmer से जाने के लिए टेम्पो मिलते हैं जिसमें आज मैं बैठा हूं और यहाँ से पाँच किलोमीटर है, बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। लेकिन इससे पहले मैं पाँच साल पूर्व गया था जब चुनाव थे वहाँ पर, और सभी लोगों ने कहा था कि अभी तो हमारे जो एम एल ए रूपाराम जी बने हैं और उन्होंने वादा किया है कि हम मीठा पानी गांव तक पहुंचा देंगे। और फिर लोकसभा के चुनाव आए तब भी गया था तो उन्होंने कहा कि अभी तक नहीं आया है। लेकिन पाँच साल हो गए, रूपाराम का कार्यकाल भी समाप्त हो गया और अब मैं वापस जा रहा हूँ लोगों से पूछने। तो ये टेम्पू में amar sagar के निवासी हमको यहाँ पर मिल गए भैया। तो एक मिनट बैठो, आओ काका आ जाओ। तो इनसे हम बात करते हैं कि क्या पानी आपके गांव में पहुंचा है। पहले तो अपना नाम बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा भेरा राम।
मेरा राम जी, आप amar sagar के निवासी हो?
हाँ, अमर amar sagar का।
अच्छा, कितने सालों से रह रहे हो वहाँ?
मानो तो आए ना पचास बार हुआ है तो बैठा है।
तो पचास वर्ष हो गए, जन्म आपका वहीं का है ना?
जलम तो अमर सागर का ही रहे।
तो अच्छा, आपके गांव में पानी की क्या प्रॉब्लम है अभी?
खारा पानी बिल्कुल नमक जैसा।
इनको बोलने दो, इनको, आप इधर आ जाओ, फिर आपसे आपसे बात करेंगे। आ जाओ आप, आप आओ तो सही।
हाँ, हम भी
तो अभी पानी कैसा है वहाँ?
पानी तो बैठ जाओ है बड़े बाग रहा वो सो नोड़ा टंके नोड़ा हुए।
और जो वहाँ पे नल वगैरह पानी नहीं आता तो खरीद के लाना पड़ता है।
नहीं ना नल फकीर कहीं नहीं नहीं। हाँ, पानी खरीद लाना पड़ा है।
और अच्छा, ये मटकी कितने में लाए हो?
मटकी लाया डेढ़ हो में।
डेढ़ सौ में मटकी लाए हैं। और आप अभी पानी खरीद के लाओगे, पानी की टंकी कितने में लाओगे?
पानी की टंकी लेता है साढ़े तीन सौ रुपया।
साढ़े तीन सौ रुपये। कितने दिन चलती है वो?
एक एक मेण दिन चलती है, खत्म होएगा।
महीने भर में ख़त्म हो जाती है।
हाँ,
तो देखिए, पानी अभी तक वहाँ पर मीठा पानी नहीं पहुँचा सके हैं हम, और ये हमको आज़ादी को सत्तर साल हो गए। अच्छा, आपने तो आज़ादी से पहले का समय नहीं देखा होगा, एक पुराना amar sagar देखा होगा, बीस साल पहले का कुछ याद होगी, उसमें और आज के amar sagar में कितना बदलाव आया है?
मतलब मतलब
क्या बदला है? पानी पहले ऐसा ही मिलता था, आज भी मिल रहा है ऐसा ही?
पानी ये हागी हागी है।
मतलब आपके जन्म से लेकर आज तक वही पानी मिल रहा है।
हाँ, वही पानी मिलता है।
अच्छा, सड़कें ज़रूर बन गई हैं ना?
हाँ,
अच्छा, बिजली चौबीस घंटे आती है?
बिजली आती है,
और बिल बिल वगैरह
बिल फकीर आते हैं तीन सौ रुपया महीने रहा।
और राशन वगैरह मिल रहा है?
हाँ, राशन बनता है
तो राशन का पैसा लगता है?
ना, पैसा नहीं लगता, झूठ नहीं बोलना, नहीं लगता।
हाँ बिल्कुल। कितना कितना राशन मिल रहा है?
ए बीस किला दे महीने महीने,
अच्छा, एक आदमी का कितना?
पाँच किला।
अच्छा, उसमें क्या क्या है?
कुछ नहीं है, खाली
चावल है, गेहूं है, क्या
नहीं चावल कहीं नहीं है, ये खाली गेहूँ दे।
बीजों कहीं को नहीं।
हाँ,
देखिए, ये सत्तर साल हो गए आज़ादी को और गांव में ये रहते हैं। अभी पाँच किलो अनाज इनको मिलता है फ्री में ना, बिजली का भी बिल आता है। गांव के लोग हैं, चलो बिजली चौबीस घंटे मिल रही है क्योंकि यहाँ विंड मिल्स बहुत हैं, लेकिन पानी जो बुनियादी सुविधा है। अच्छा, ये एक बात बताओ, अगर मैं आपसे कहूँ कि हम मीठा पानी आपको आपके घर तक पहुँचा देंगे तो आपके लिए वो मीठा पानी ज़रूरी होगा या पाँच किलो अनाज, ये बताइए।
मीठा पानी हमें पानी दे हमें कोई लेगा।
जरूरत पहले है ही।
पानी पे पहले आप मांगोगे ना?
हाँ, पानी है।
तो ये हमारे रेगिस्तान में पानी बहुत ज़रूरी है। ये पशुपालक है, कोई अपने छोटा मोटा काम करके गुजारा कर लेते हैं, लेकिन पानी मिलता ही नहीं है यहाँ पे, तो कहाँ लाएं? और टंकियों का पानी लाते हैं, वो भी शायद वो थोड़ा हल्का खारा भारी पानी होता है, लेकिन नहर का पानी आ गया, लेकिन पीने के लिए अभी भी उपलब्ध नहीं है।
थोड़ा इधर करेंगे, एक भैया और हैं, आपसे बात करते हैं।
हाँ साहब बोलो।
भैया क्या नाम है आपका?
मेरा नाम कुशला राम है, हम बड़ा बाग के हैं।
आप भी amar sagar के हो? बड़ा बाग। अरे बाप, बड़ा बाग में तो खूब होगा पानी,
खूब वैसे ही है, बेरे है, बेरों का ही पानी यही जाता है बड़ा बाग से amar sagar, ज़्यादा नहीं है। वो भी गर्मियों के दिन बेरे सूख जाते हैं, सर्दियों में वापस बरसात के दिन में वापस वो पानी आ जाता है, बरसात होती है तो।
तो फिर पानी कहाँ से लाना पड़ता है?
बाकी नहीं पानी यही है बस, बरसात वाला वही चलता रहता है कभी कभार, बस ट्यूबवेल वूबवेल है उसका पानी खारा रहता है।
मतलब jaisalmer से पाँच किलोमीटर दूर है, फिर भी पानी की समस्या है ना।
हाँ, स्नान करने के लायक है नहीं, स्नान करते हैं तो साबुन भीतर जाता है, उसमें ख़राब हो जाता है। हाँ हाँ, बड़े बाग को तो है
तो देखिए बड़ा बाग और amar sagar दोनों पास पास में हैं, लेकिन दोनों गांव में समस्या है, वहाँ भी पानी का समस्या है।
समस्या पूरी है। वो लाइट की समस्या है, लाइट सिंगल बोल्ट चलता है, थ्री पीस लाइन है नहीं। हाँ, रात में वो जो कभी कोई लगा लेता है, एसी वेसी लगा लेता है, तो हमारे को पंखों का भी वो बड़ा पड़ता है। रात में लाइटें चली जाती है, माछर काटते हैं बहुत, जंगई है ये। हाँ
अच्छा, एक चीज़ और पूछ रहा हूँ आपसे, आपके गांव के बाहर मैंने देखे बड़ा बाग के कि आर ओ प्लांट लगे हैं, तो उसमें पानी आ रहा है क्या?
नहीं, उसमें अभी चालू नहीं किया हुआ है, आर ओ प्लांट ही खाली लगाया हुआ है, चालू नहीं है वो।
चालू नहीं किया है। तो इस बार चुनाव का क्या लग रहा है आपको, मन में क्या हो रहा है?
चुनाव ठीक है चल रहा है, देखो कोई BJP का है, कोई कांग्रेस का है, ऐसे हवा चलती है, वैसे ही चलती रही
तो आपके गांव की बड़े बाग की हवा क्या कह रही है,
हवा। कोई वैसे ही है, कोई बोल रहा है कि कांग्रेस को देना है, कोई कह रहा है BJP को देना है, अब ये फिक्स है नहीं।
आपके मन में क्या है,
वैसे ही हमारा, हम तो जिसी को हमें हमारे जैसे उसको वोट देंगे, जो विकास करेगा उसको वोट देंगे।
आपको क्या लग रहा है कौन विकास कर सकता है?
अब विकास का तो क्या मालूम, पहले तो मालूम पड़ता नहीं है, कोई भी बोलता है कि मैं कर दूंगा मैं कर दूंगा, लेकिन विकास होता है नहीं, फाइलों में लटका जाता है बस विकास। कोई आवास है नहीं, कोई लेटरिन बाथरूम का है नहीं। अगर वो पीछे से मोदी देता है तो यहाँ से नहीं देता है, यहाँ से यहाँ वाले कैंडिडेट है वो कहते हैं कि पैसे दो या हम पास नहीं करेंगे तुम्हारा, वो है वो ऐसे ही चलता है।
तो हवा मिक्स चल रही है, अभी कुछ पता नहीं है।
हाँ, मिक्स मिक्स में।
चलिए, और आपके हम बात करें amar sagar की, तो वहाँ कैसी हवा है,
amar sagar
क्या हवा चल रही है,
वाह तो मैं
हवा का रुख किधर जा रहा है? BJP है, कांग्रेस है, निर्दलीय है, कहाँ जा रहा है?
कुछ कोई हमें दे कोई आवे को देना पड़े वोट।
देखिए सबसे बड़ी बात है, जो अच्छा लगे चुपचाप दे के आ जाओ, किसी को पता नहीं।
हाँ बस,
ये राजनीति तो चलती रहती है ना, किसी से यारी ना दुश्मनी, जो हमको अच्छा लग रहा है उसको दे देंगे।
हाँ राज,
बहुत बढ़िया, आप गांव के लोग इसीलिए मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, पहले नहीं बताते हैं क्यों दुश्मनी, हमारे सब प्यारे हैं देश के, और जो भी हो जाएगा सब विकास ही करेंगे।
हाँ हाँ सही, हाँ बस
हमारा विकास तो कोई करे ना करे, लेकिन अपना विकास जरूर करें।
अपना विकास जरूर करेगा, बिल्कुल करेगा, अपना घर करेगा, अपना विकास करेगा।
तो आप वोट तो दे ही दोगे, पर
वोट तो देना ही अपने को, वोट तो घर पे थोड़ा ही रखना पड़ेगा।
बस वोट देने जरूर जाओ, यही सबसे कहना है। और
घर में हर को देना चाहिए वोट, तो देना नहीं रखो ही कौन, देना पड़ना वोट देना ही पड़ेगा।
चलिए अच्छी बात है, वोट करने ज़रूर जाना। और अभी हम आपके गांव जा रहे हैं, आपके साथ में चल रहे हैं। हम गांव वालों से जाएंगे, पूछेंगे क्या हालात हैं गांव के, पानी की समस्या और क्या क्या समस्या है गांव की। तो आज हम इसी टेम्पो के माध्यम से आपको लेके चलते हैं amar sagar गांव। तो दोस्तों इस समय मैं जैस jaisalmer से अभी एक टेम्पू के माध्यम से पहुंचा हूं amar sagar गांव, और यहां से टेम्पू amar sagar से jaisalmer के लिए जाते हैं। तो गांव वाले ज़्यादातर jaisalmer में काम करते हैं ना सभी लोग। और यहाँ पर इस amar sagar गांव की सबसे बड़ी खास बात क्या है बताइए, क्या है यहाँ?
amar sagar गांव की खास बात तो ये ये टेम्पल है, हाँ जैन मंदिर, और एक लुद्रुआ देवी है, तालाब है घूमने के लिए,
जैन मंदिर। और हाँ हाँ। अच्छा, ये जो तालाब है ना नीचे, इसमें बेरियाँ बहुत सारी बनी हुई हैं, ये क्या काम आती हैं?
बेरियाँ बहुत सारी बनी हुई है। ये पानी भरने के लिए आती है, जैसे पानी पीने के लिए।
तो अभी इसमें से चालू कितनी है?
अब चालू एक ही बेरी है, हाँ एक में मीठा पानी है, सबको मीठा पानी आता है, उसे कोई यूज़ नहीं करता है,
एक में मीठा पानी है। अच्छा, वो क्यों नहीं करते यूज?
वो गंदा पानी होता है,
अच्छा, एक में साफ है।
एक में साफ है।
अच्छा, तुम्हारा जन्म यहीं का है?
हाँ, यहीं से।
अच्छा, क्या काम करते हो अभी?
अभी मैंने ट्वेल्थ कर ली, क्लियर हो गई मेरी।
आप कहाँ एडमिशन लोगे,
अभी जोधपुर
क्या, क्या करोगे?
S S C G D की तैयारी।
चलिए अच्छी है बात है। अच्छी बात यह है कि इस गांव के सब पढ़ाई कर रहे हैं बच्चे, और ट्वेल्थ के बाद ज़्यादातर बाहर चले जाते हैं। अभी ट्वेल्थ यहीं से की है
नहीं, मैंने बाहर से ट्वेल्थ की, जोधपुर से, श्री राम छात्रावास से।
जोधपुर से, और यहाँ ट्वेल्थ कब कब से हुआ?
ये पिछले साल से।
ये सरकारी है ना?
हाँ, सरकारी ट्वेल्थ।
अच्छा, आपके गांव में पानी मीठा आ जा आता है आपके घर तक पानी?
नहीं, यहाँ से ले जाना पड़ता वहाँ पानी।
बेरी से पूरे गांव को हो जाता है वो?
हाँ, पूरे गांव को।
और अब वैसे पानी आपके नहाने धोने के लिए कहाँ से आता है?
खारा पानी आता है घरों में, पाइप।
पाइप से वो खारा पानी आता है जो सरकारी पानी है।
हाँ वही।
और खुद अगर पीना है तो वो तो बहुत दूर पड़ता है, वो घर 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 के लोग आते हैं यहाँ भरने।
हाँ वो तो है।
तो ये तो बहुत मेहनत का काम है।
हम्म।
भैया और भी हमारे पास इसी गांव के हो आप?
हाँ,
तो भैया देखिए, अब आप कितने साल से देख रहे हो स्थिति पानी का, यहाँ बड़ा समस्या है।
मैं तो साहब पंद्रह साल से देख रहा हूँ, मेरा जन्म दो हज़ार दो से है, मैं पंद्रह साल से देख रहा हूँ, यही स्थिति है। और वोट के समय हमें वोट दे दो, वो दे दो, हमारा BJP वो करेगा, कांग्रेस वो करेगा, कोई कुछ नहीं कर रहा है।
तो हम बात करें बिजली की, क्या कैसी स्थिति है?
बिजली की स्थिति सर, हर हर घर के आगे खंभा लगा हुआ है, ऐसे नहीं है कोई कोई नए घर है उसके आगे बिजली नहीं पहुंची है, अभी पहुंच जाएगी। फिर पानी की समस्या आ रही है, खारा पानी आ रहा है घरों में, और मीठे पानी की व्यवस्था सब गांव वाले यहाँ से ले रहे हैं।
वो जैन वालों।
हाँ,
तो देखिए, सबसे बड़ी समस्या यहाँ पानी की है और गांव वाले कहते हैं कि हमें पानी पहुँचा दो, बाकी तो हम कमा खा लेते हैं। तो वो पानी भी सरकार यहाँ तक नहीं दे पा रही है। पानी, नहर का पानी आ गया है jaisalmer शहर में, सप्लाई अच्छी है, लेकिन
यहाँ पर आ गया क्रेशर पॉइंट, यहाँ के हाँ क्रेशर सर्किल पे आ गया है वो
प्रेशर पॉइंट क्रेशर किसकी है वो,
किलोमीटर दूर है यहाँ से, दो तीन किलोमीटर दूर है।
दो किलोमीटर ये। हाँ,
तब जहाँ
लेकिन यहाँ तक पानी नहीं पहुँचा है। ठीक है, तो अभी अगर हम चुनाव की बात करें तो हवा कैसी चल रही है, किसकी तरफ जाने का?
चुनाव तो सर देखो रविंद्र सिंह की है, युवा संगठन है हम, और रविंद्र सिंह को वोट देंगे, ज़रूर देंगे।
तो उनसे उम्मीदें कर रहे हो आप?
हाँ, वो युवा है, वो ला सकता है पानी, ये तो बड़े वाले तो खाने के घर पेटू है।
तो बिल्कुल, देखिए सत्तर साल हो गए कांग्रेस बहुत साल राज कर गई, BJP भी आ गई। अब ये सोच रहे हैं कि युवा है जो बड़ा काफ़ी जोश में है रविंद्र जी, उनको ये चुनना चाहते हैं। बहुत अच्छी बात है। अभी ये हुआ है, इनका तो वोट है नहीं। कुछ हमारे गांव के लोग और हैं, हम इनसे बात करते हैं। सच में आज इस गांव में मैं घूमा हूँ और आपको दिखाता हूँ इसकी गांव की galiyan, तो आपको पूरा गांव खाली नज़र आएगा। और इस गांव के लोग जो है कि दोपहर का समय है, कुछ तो घरों के अंदर हैं या फिर शहर में शहर में काम करने गए हैं। आबादी गांव की वैसे ही कम है, लेकिन थोड़ी आबादी है, इसीलिए ये बेरे का पानी है वहाँ से पूरा पड़ जाता है मीठा पानी। और अगर बहुत सारी आबादी हो तो बड़ी मुश्किल होगी, आगे समय जो आबादी बढ़ेगी तो पानी की समस्या होगी। तो यहाँ अगर पाइपलाइन नहीं पहुँची तो मजबूरी में फिर यह पानी बेरे का पूरा नहीं पड़ेगा, तो इनको खारा पानी पीने को मजबूर करेंगे, जो कि सरकारी पाइपलाइन द्वारा जो ट्यूबवेल का पानी वो खारा आता है। हमारे यहाँ पर लक्ष्मीनाथ मंदिर है, ये amar sagar में बहुत पुराना मंदिर है। और बिसा जी हमारे साथ, शर्मा जी हमारे साथ हैं, ओम प्र, ओम प्रकाश शर्मा जी, जो यहाँ काफ़ी लंबे समय से यहाँ लक्ष्मीनाथ की सेवा में सेवारत हैं। हम इनसे ही बात करते हैं। प्रकाश जी, पहले तो हम आपके गांव के हाल चाल कैसे हैं बताइए।
गांव के हाल तो अब देख लो, यहाँ पे दो बार तो BJP आई है, छोटू सिंह जी आए। छोटू सिंह जी भी यहीं के लोकल है, उनका खुद का यहाँ पे मकान है, लेकिन उनके द्वारा भी कोई ऐसा गांव में कार्य नहीं किया गया है। कांग्रेस की भी सरकार कई बार आई है, कांग्रेस ने भी बिल्कुल यहाँ पे कोई तरह से ध्यान नहीं दिया है। गांव के अंदर मूल सुविधा है जैसे पानी की, बिजली की, सफाई की, ये जीरो बटा जीरो है। हमने कई बार प्रशासन से भी मिले हैं, कई बार उनसे बात की है, सिर्फ सांत्वना मिलती है कि काम हो जाएगा, लेकिन आज तक गांव में बिजली है तो बिजली ज़्यादा वोल्टेज नहीं होने से गांव अब कुछ बड़ा भी हो गया है, लोगों की आवश्यकता भी बढ़ गई है। लेकिन वो आज से तीस साल पहले जो गांव में वोल्टेज था वो का वो वोल्टेज है। इस कारण से हर दो चार घंटों में फॉल्ट आ जाता है। फिर फॉल्ट को ढूंढने में चार तीन चार पाँच घंटे भी लग सकते हैं। और लाइनमैन जी से भी बात करते हैं तो वो अपने कार्य पे लगे रहते हैं, सही फॉल्ट उनको टाइम पे नहीं मिले तो हो सकता है पूरा दिन भी लाइट चली जाती है। गांव के अंदर सबसे बड़ी समस्या सफाई की, जो हर गली के अंदर आप चेक कर लो कचरे के ढेर लगे हुए हैं। और बिजली की सबसे बड़ी समस्या है, पानी की भी समस्या है। गांव के अंदर ठीक है, मजबूरी में jaisalmer से ये पाँच किलोमीटर दूर है और jaisalmer में अगर रहे तो वहाँ पे किराया भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो लोग मजबूरी में गांव में बैठे हैं, नहीं तो गांव कई लोग तो गांव छोड़ के भी चले गए हैं, पर जो बैठे हैं वो अभी तक ये इनके इन प्रकार अपना कार्य कर रहे हैं। बाकी गांव यहाँ पे amar sagar जैन तीर्थ स्थान है, यहाँ का लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर राजाओं के टाइम का है। यहाँ पे शिव जी का मंदिर है जो दरबार साहब के बगीचे के अंदर है, वो भी बहुत ही जब से jaisalmer की स्थापना हुई है तब से है। लेकिन यहाँ पे प्रशासन या सरकार जो भी आए आज तक किसी ने भी इस पे ध्यान नहीं दिया है। अगर पानी, बिजली और सफाई की अच्छी व्यवस्था हो जाए तो गांव में पर्यटक का भी स्थान है, लोग यहाँ पे दूर दूर से लोग आते हैं, लेकिन यहाँ पे वो निराश होकर चले जाते हैं। जगह जगह बबूल की झाड़ियाँ लगी हुई हैं, इनसे रास्ता भी कई जगह अवरुद्ध हो चुका है। प्रशासन और सरपंच द्वारा कोई इस पर ध्यान नहीं दिया जाता है, जबकि सफाई के लिए हर समय हर महीने का अलग से बजट आता है। आज तक हमें नहीं लगता है कि कोई स्वीपर आके गली को समय पे सफाई की है। छः छः महीना तक वो गली में नहीं आती है, आती है तो उसके पास वो साधन नहीं होता है जिससे वो कचरा उठा के और जगह कहीं डाले। एक गली एक साइड का कचरा उठा के दूसरी साइड में डाल के चली जाती है। बाकी गांव में सिर्फ भगवान ही है जो
शर्मा जी बिल्कुल ठीक बात कही कि इतने नज़दीक गांव है, अगर इसमें सुविधाएं होती तो मुझे लग रहा है यहाँ एक बहुत बड़ा शहर बस जाता, लोग आते, लेकिन वही पानी नहीं है, बिजली नहीं है, आदमी तो कैसे रहेगा, बिजली पानी तो बुनियादी सुविधाएं नहीं होंगी, तो समस्याएं गांव में बहुत हैं। तो इस बार जो माहौल है, चुनाव फिर से आ गए, तो इस बार किससे उम्मीद लगा रहे हो?
वोट तो हम BJP को सिर्फ नरेंद्र मोदी को देंगे। हमें आशा है कि नरेंद्र मोदी हो सकता है और टाइम में पानी की तो व्यवस्था कर देगा। पानी की व्यवस्था हो जाएगी तो और भी कोई न कोई व्यवस्था हो सकती है। यहाँ पे पत्थर का बहुत बड़े खाने हैं जिससे लोग पत्थर भी निकालते हैं। कई तरह के सर, सरकार द्वारा भी पट्टे दिए हुए हैं, कुछ अवैध हैं। अवैध में भी अगर गवर्नमेंट ध्यान दे तो हो सकता है गांव में पानी, जो ये तालाब है, तालाब के अंदर भी पानी की आवक हो जाती है। चारों ओर लोगों ने कब्जे कर लिए हैं, बड़े बड़े नेताओं ने कब्जे किए हैं और नेताओं के साथ में और लोगों ने कब्जे करके पानी को भी रोक दिया है यहाँ तालाब में आने के लिए।
शर्मा जी देखो, पानी की समस्या पहले भी, amar sagar तो बहुत पुराना गांव और यहाँ पर बहुत सारी बेरियाँ हैं, अगर ये नष्ट नहीं होती, पानी होता तो मुझे नहीं लगता यहाँ समस्या रहती।
कोई समस्या नहीं होती। आज jaisalmer को बसे हुए उसके साथ amar sagar बसा हुआ है, तो पहले कभी पानी की समस्या नहीं थी। ये जितने भी अतिक्रमण हुए हैं, जो पानी के आने का रास्ता है उसमें अतिक्रमण हुए हैं। अतिक्रमण भी ज़्यादातर नेताओं के लोगों ने किए हैं, आम पब्लिक ने बहुत ही कम किए हैं। जगह जगह उन्होंने पत्थर निकालने चालू कर दिए हैं, जिसमें अगर ऊँट भी खड़ा हो जाए कई जगह तो तो ऊँट भी नहीं दिखता है। तो पहले तो सब खड्डे भरे जाएंगे, उसके बाद पानी तालाब में आता है। और इतनी बरसातें यहाँ पे होती नहीं है जिससे कि तालाब में पानी आ सके।
चलिए, आपने बहुत सारी समस्याओं से अवगत कराया शर्मा जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। शर्मा जी ने बहुत सारी समस्याएं बता दी हैं। हम अगर आपके गांव की बात करें तो कितनी पोलिंग है, मतलब कितने वोटर्स हैं यहाँ पे?
दो हज़ार प्लस वोटिंग है।
दो हज़ार तो काफ़ी संख्या में होते हैं और दो हज़ार वोटर्स होने के बावजूद यहाँ इस गांव को अनदेखा किया जा रहा है। ऐसा मुझे लग रहा है कि पानी की बहुत पुरानी समस्या यहाँ पर है। और वो देखिए, यहाँ जो jaisalmer के आसपास या रेगिस्तान में जो लोग हैं वो कहते हैं हमें पानी पहुँचा दो, और आज़ादी को सत्तर साल हो गए, अब अपनी सरकारें आ गई तो भी पानी नहीं पहुँचा। ये बड़ा ही दुख की बात है। अब गाँव वाले किससे उम्मीद लगाएँ? तो फिर भी लोग आज कहीं ना कहीं उनके मन में एक केंद्र सरकार मजबूत हो, देश के लिए वोट कर रहे हैं। आपका क्या नाम है?
स्वरूप सोलंकी।
आप अभी क्या काम करते हैं?
मैं तैयारी कर रहा हूँ जॉब की,
अच्छा, जॉब की तैयारी कर रहे हैं। तो आप आपका वोट यहीं लगता है?
यही लगता है।
अच्छा, चलिए, तैयारी कर रहे हैं। देखिए, एक समस्या है वो तो देशव्यापी है, बेरोजगारी, और लोग अच्छी तैयारी करके अच्छी पोस्ट प्राप्त करना चाहते हैं। गांव में रहकर ये बड़ा मेहनत का काम है, यहाँ इतने विपरीत परिस्थितियों में रहकर के आप तैयारी कर रहे हैं और हम शुभकामनाएं देते हैं आप सफल ज़रूर होंगे। तो अगर हम बात करें इस गांव की, तो पूरे गांव का रुख इस बार क्या नज़र आ रहा है, किससे उम्मीद लगा के बैठे हैं कि जो गाँव की बुनियादी सुविधाएँ बहाल कर सकता है? देखिए, पहले BJP कांग्रेस आती रही पाँच पाँच साल के लिए, और एक इस बार हमारे एक निर्दलीय उम्मीदवार रविंद्र सिंह जी भाटी हैं, तो उनसे भी लोग काफ़ी उम्मीद लगा रहे हैं। आपको इस गांव वालों को किन से उम्मीदें ज़्यादा लग रही हैं?
ravindr singh bhati से।
आप भी युवा हैं, वो भी युवा हैं, और हो सकता है कि युवाओं की और इस गांव की समस्या वो बेहतर समझ सकें, इसलिए आप उनसे उम्मीद।
ravindr singh bhati से उम्मीद इस बार है, क्योंकि kailash chaudhary को पहले एक बार मौका मिल चुका है, उन्होंने कोई कार्य किया नहीं है।
बिल्कुल।
jaisalmer में पानी की सुविधा कमी है और हमारा जो गांव गांव इलाका है इनमें तो बहुत सारी सुविधाएं नहीं है। यहाँ स्कूल है जो बहुत पुरानी है, वो अभी तक अभी बारहवीं हुई संस्कृत विभाग में, उसमें सिर्फ दो या तीन टीचर है, उनमें टीचर नहीं है। पानी की सुविधा है, लाइट की सुविधा है, मतलब अवैध खनन है amar sagar में काफ़ी
अच्छा, ये अवैध खनन की बात की, तो अवैध खनन की क्या समस्या, थोड़ा आप विस्तार से थोड़ा बताएंगे?
अवैध खनन। गांव के आसपास जो खाली ज़मीन है उस पर लोगों द्वारा अवैध मुँह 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 भूमाफिया द्वारा अवैध खनन किया जा रहा है।
अच्छा, एक बात ए, एक बात जो ये जो ज़मीन है ना गांव के आसपास, वो वो किसकी देखरेख कौन करता है उसकी?
पत्थर निकाल कर, वो सरकार की ज़मीन है, you I T की ज़मीन है, you I T की ज़मीन है,
नहीं, जैसे you I T, तो यू I T वाले देखरेख नहीं
कोई कोई देख रेख नहीं है। उनकी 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 मिली भगत से अवैध खनन हो रहा है। चारों तरफ अवैध खनन के कारण तालाब में पानी, पत्थर निकाल के बेच रहे हैं और खड्डे छोड़ दे रहे हैं, उसमें पानी तालाब में पानी नहीं आता,
करते, ये पत्थर पत्थर निकालते और क्या करते हैं? अच्छा, वो फिर वो पानी ब्लॉक हो जाता है तो इस पानी का वो समस्या हो गई।
तालाब तालाब में पानी नहीं आता, उसके कारण पानी की समस्या होती है।
तो देखिए, ये जो amar sagar का बहुत ही पुराना तालाब है और इसमें इतनी सारी बेरियां हैं और एक बेरी अभी भी चालू है, लगभग साढ़े आठ सौ साल पुराना ये गांव बताया जा रहा है। अगर बेरियां चालू रहती, इसके अतिक्रमण नहीं होते चारों तरफ, तो इस गांव को कम से कम मीठे पानी की समस्या नहीं थी, ऐसा मुझे मानना है। चलिए मैं आपको उन बेरियों को दिखा देता हूँ जहाँ पानी सूखा पड़ा है। तालाब सूखने का कारण बता रहे हैं कि चारों तरफ अतिक्रमण हो गए, अवैध खनन के कारण पानी यहाँ तक नहीं पहुँचता है। तो आपको मैं वो बेरियाँ ज़रूर दिखा देता हूँ। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सोलंकी जी आपका। तो देखिए, पीछे आप मेरे देख रहे होंगे बहुत बड़ा तालाब है और ये कभी सूखता नहीं था, इसीलिए इसका नाम amar sagar रखा गया था। और ये मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, ये इनको क्या बोलते हैं बताओ?
इसको बेरी बोलती है।
अच्छा, कितनी बेरी है यहाँ?
यहाँ अभी सब तो दस पंद्रह बेरी थी, जैसे में चार पांच तो बूर गई थी।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा।
जैसे अब है सामने इतने बेरे हैं।
तो ये देखो, ये इसमें बहुत सारी गंदगी पड़ी है और वो है और उधर बहुत सारी बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर एक बेरी बता रहे हैं कि जो अभी चालू है ये वाली, इसमें मीठा पानी है। तो ये पहले पुराने समय में जो जैसलमेर बहुत पुराना रियासत थी, उसका एक छोटा सा गांव है amar sagar, ऐसा बता रहे हैं कि ये साढ़े आठ सौ साल पहले इस गांव के लिए मीठा पानी ये बेरियों का उपलब्ध होता था, जो चारों तरफ ये बारिश का पानी इस तालाब में आता था और वो फिल्टर होके इन बेरियों में नीचे चला जाता था और सीढ़ियों के माध्यम से इनसे वो पानी भर के गांव वाले ले जाया करते थे। लेकिन अब इन बेरियों की देखरेख नहीं है और इस तालाब के चारों तरफ अतिक्रमण हो गया है, तो पानी इसमें आता नहीं है, पूरा सूखा हुआ देख रहे होंगे। इसीलिए आज जो कुआं है, जो यहाँ का जो पानी सरकार द्वारा सप्लाई हो रहा है, वो सारा खारा पानी पीने को मजबूर हुए हैं। बहुत सारे यहाँ पर चुनाव में नेता आते हैं, वोट मांगने वादे करते हैं, लेकिन कोई भी आज तक नहरी पानी यहाँ पर उपलब्ध नहीं करा पाया है। और गांव वालों का कहना कि जो तीन तीन एम एल ए हुए हैं, उन तीनों के घर यहाँ इसी गाँव में हैं, लेकिन वो मीठा पानी क्योंकि अपने लिए कहीं ना कहीं से व्यवस्था कर लेते हैं, लेकिन गरीब आदमी वो कहाँ से करें। आ, तो समस्या बहुत है गांव वालों की, हमने बात करके आए हैं अभी, तो मैंने सोचा ये बेरियां भी दिखा दें। और यहाँ पर एक नन्हा फैन मिला है मुझे। हाँ, क्या नाम है तुम्हारा?
आशीष।
आशीष जी, उधर देखिए, उधर सामने। हाँ आशीष जी, क्या कहना चाह रहे हो बताओ?
मैं रविंद्र के बारे में कुछ बोलना चाहता हूँ।
हाँ बोलो।
रविंदर को वोट देकर जिताए और है ना मीठा पानी लाए यहाँ पर।
देखिए, एक नन्हा रिक्वेस्ट कर रहा है, एक बालक है और कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
सिक्स।
देखो सिक्स क्लास में पढ़ता है और ये रविंद्र जो ravindr singh bhati हैं उनका फ़ैन है। और देखो नेताओं से उम्मीद नहीं है, बड़े बड़े नेता यहाँ हो चुके हैं, लेकिन एक रविंद्र युवा जो चुनाव लड़ने आए यहाँ पर और एक नन्हा बच्चा उनका फ़ैन है और ये कह रहा है रविंद्र हमको पानी इस गांव में दे सकता है और कह रहा है कि उन रविंद्र को वोट दे करके जिताना है, ऐसा इस बच्चे का कहना है। भावना इस बच्चे की बड़ी प्यारी लगी मुझे। तो सच में दोस्तों बच्चों का दिल बड़ा साफ़ होता है। तो उम्मीद है कि आपके गांव मीठा पानी ज़रूर पहुंचाएंगे। जो भी इस अभी इस बार जो भी एम पी बनेगा यहाँ से चुनाव में, तो आपकी घर तक मीठा पानी आपको ज़रूर मिलेगा।
मैं आपको रविंदर के नंबर देता हूँ, अठानवे निन्यानवे निन्यानवे जीरो दो सौ तेईस, ये रविंदर के नंबर है।
अरे देखिए, पूरे रविंद्र के नंबर इस बच्चे को याद है, कमाल है। तो चलिए, ये युवा हैं हमारे इसी गांव के, इन्होंने इस गांव की बहुत सारी जानकारी दी और आज मैंने इस amar sagar गांव में चुनावी माहौल आप सबको बताया और आप सब गांव वालों का बहुत बहुत शुक्रिया।
लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस का महाकवरेज, हर शहर, गांव और ढाणियों का चुनावी रंग, श्यामवीर सिंह के संग आपके शहर jaisalmer का लोकप्रिय यूट्यूब चैनल jaisalmer की galiyan.